नमस्कार friends, peacefull home and environment channel में आप सबकी स्वागत है और मैं मिसेस थारा। फ्रेंड्स, आज हम लोग कटिंग्स ग्रो करने के लिए दो homemade organic rooting hormones के बारे में जानेंगे। आज जो rooting hormones के बारे में हम बात करेंगे, ये दो rooting hormones आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल मुफ्त में आपके घर से ही पा सकते हैं। कटिंग्स हम सभी लोग ग्रो करते हैं, रूटिं हरमोन यूज़ किए बिना भी कटिंग्स ग्रो हो जाते हैं, लेकिन कटिंग्स ग्रो करने के लिए अगर हम लोग रूटिं हरमोन यूज़ करते हैं तो कटिंग्स सक्सेसफुल होने की चांस हंड्रेड परसेंट हो जाते हैं। तो इसलिए चलिए आज, आज हम लोग बिल्कुल मुफ्त में कैसे दो रूटिं हरमोन अपने घर से पा सकते हैं और रूटिं हरमोन यूज़ करके हम लोग कैसे सक्सेसफुली कटिंग्स ग्रो कर सकते हैं, ये बात जान लेते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप चैनल में नए फ्रेंड हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दीजिए ताकि मेरी हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अनुरोध है लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग बहुत सक्सेसफुली कैसे homemade रूटिं हरमोन से कटिंग्स ग्रो कर सकते हैं ये बात जान लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग जो चीज़ लेंगे वो है वो है कटिंग्स। मैंने यहाँ पर दो गुड़हल की कटिंग ली हूँ। गुड़हल की कटिंग को मैं 45 डिग्री एंगल में कट की हूँ और यहाँ पर मैं पॉटिंग सॉइल जो ली हूँ ये सिर्फ गार्डन सॉइल है। दो गिलास में मैं कटिंग्स ग्रो करने के लिए गार्डन सॉइल यहाँ पर फिल की हूँ। पहले नंबर में मैं, मैं जो homemade free of cost rooting hormone रखी हूँ वो है aloe vera gel. Aloe vera gel एक बहुत ही इफेक्टिव रूटिं हरमोन की काम करते हैं। Aloe vera gel use करके अगर आप कटिंग्स ग्रो करते हैं तो ये कटिंग्स ग्रो सक्सेसफुल होने की चांस 90% से 100% हो जाते हैं। और एलोवेरा का पौधा अभी भी आपके पास अगर नहीं है तो बहुत जल्दी आप इसको लगा लीजिए, बहुत आसानी से एलोवेरा का पौधा लग जाता है। तो कटिंग्स ग्रो करने से पहले हम लोग कटिंग्स के नीचे के पोर्शन में Aloe vera gel लगा लेंगे और किसी चीज़ की मदद से मिट्टी के बीच में थोड़ी सी जगह बना लेंगे ताकि कटिंग्स में बहुत ज़्यादा प्रेशर ना डालना पड़े। अभी कटिंग्स को बहुत हल्के से मिट्टी के अंदर रख के आजू-बाजू की मिट्टी थोड़ी सी दबा देंगे और थोड़ी सी पानी यहाँ पर डाल देंगे। मैं मिट्टी पहले से ही गीली करके रखी हूँ, इसलिए बहुत ज़्यादा पानी डालने की और ज़रूरत है नहीं। अभी हम लोग इस कटिंग्स को रखेंगे एक शेडी एरिया में।
दूसरे नंबर पर मैं जो homemade free of cost rooting hormone रखी हूँ वो है Tulsi ke पत्ते। Tulsi ke पत्ते एक बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही शक्तिशाली रूटिं हरमोन की काम करते हैं। Tulsi ke पत्ते में ऐसे कुछ तत्व होते हैं जो कटिंग्स में बहुत जल्दी रूट आने की काम करते हैं। Tulsi ke पत्ते की जो रस है इसको यूज़ करके अगर आप कटिंग्स ग्रो कर रहे हैं तो कुछ ही दिनों में कटिंग्स, कटिंग्स में रूट आ जाते हैं और कटिंग्स सक्सेसफुल हो जाते हैं। तो इसको हम लोग कैसे, अ, रूटिं हरमोन बनाएंगे? तो Tulsi ke पत्ते को हम लोग तोड़ लेंगे और एक ओखली में या किसी भी चीज़ में लेके ऐसे प्रेशर देके हम लोग इसको पेस्ट बना लेंगे। मैं यहाँ पर ओखली में, अ, Tulsi ke पत्ते की पेस्ट बनाई हूँ और ऐसे पेस्ट बनाने के बाद Tulsi ke पत्ते की जो रस तैयार हुई है उसको सही तरह से इस्तेमाल करने के लिए हम लोग थोड़ी सी पानी मिलाएंगे उस पेस्ट में और एक गिलास में हम लोग एक कपड़े की सहायता से उस रस को छान लेंगे। गिलास के अंदर मैं थोड़ी सी पानी पहले से ही रखी हूँ और ये जो Tulsi ke पत्ते की जो पेस्ट बनी है उसकी जो रस है उसको ऐसे निकाल लेंगे। सिर्फ रस चाहिए हम लोगों को, Tulsi ke पत्ते की रस, और एक्स्ट्रा जो पत्ते रह गए हैं वो छह पत्ते जो रह गए हैं रस निकालने के बाद वो हम लोगों को ज़रूरत नहीं होगी। तो अभी ये बन गया है Tulsi ke पत्ते की शक्तिशाली रूटिं हरमोन। अभी कटिंग लगाने से पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो रूटिं हरमोन हम लोग बनाए हैं उसमें 15 से 20 मिनट के लिए कटिंग को डिप करके रख देंगे। कटिंग ग्रो करने की 15-20 मिनट पहले इसको ऐसे डिप करके रखेंगे और 15-20 मिनट के बाद कटिंग को पानी से निकालने के बाद हम लोग मिट्टी में लगा देंगे। किसी चीज़ की मदद से हम लोग मिट्टी में थोड़ी सी जगह बनाएंगे और कटिंग को बहुत धीरे से मिट्टी के अंदर रख के आजू-बाजू की मिट्टी थोड़ी सी हल्के हाथों से दबा देंगे ऐसे। अभी हम लोग यहाँ पर पानी डालेंगे। पानी के बदले में हम लोग ये जो रूटिं हरमोन में हम लोग बनाए हैं, Tulsi ke पत्ते से, इसको भी हम लोग डाल सकते हैं। किसी भी कटिंग्स ग्रो करने के लिए आप इस, अ, जूस को, Tulsi ke पत्ते की जो जूस है उसको आप अगर यूज़ करेंगे तो कटिंग्स, अ, लगने की चांस कई गुना बढ़ जाते हैं। तो ये, अ, Aloe vera gel और Tulsi ke पत्ते के रस। ये दो बहुत शक्तिशाली homemade रूटिं हरमोन हैं। आप इन दोनों को, दोनों में से कोई भी एक हो, आप अगर यूज़ करते हैं तो 40 डेज़ में आपकी कटिंग्स ऐसा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप भी ऐसे homemade free of cost या बिल्कुल मुफ्त चीज़ों से गार्डनिंग कीजिए और गार्डनिंग को एंजॉय कीजिए। नमस्कार।